दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आपको सबसे ताकतवर बीजों के बारे में बताऊंगा, जो बीज आपके शरीर की 90% बीमारियों का इलाज है। यदि आप इनको रात भर पानी में भिगोकर खा लेते हैं ना, तो डायबिटीज, uric acid, कोलेस्ट्रॉल, मोटापा, जोड़ों का दर्द, कमर का दर्द, कंधे कलाई का दर्द, दोस्तों ये सभी बीमारियां आपसे दूर बनी रहेंगी और आपका शरीर भी बिल्कुल निरोगी बना रहेगा। ऐसे ही ये चमत्कारी बीज। और दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात कर रहे हैं कद्दू के बीजों की। दोस्तों कद्दू सुनते ही हमें हंसी आ जाती है। अक्सर मोटे लोगों का मजाक उड़ाने के लिए और छोटे बच्चों को हम प्यार से कद्दू कह देते हैं। इसे कांसी फल भी कहा जाता है और बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो इस कद्दू की सब्जी को खाना पसंद नहीं करते और ये बहुत महंगी सब्जी भी नहीं है, परंतु दोस्तों ये कद्दू हमारे शरीर के लिए बहुत अधिक फायदेमंद है। दोस्तों इन कद्दू के बीजों में हमारे शरीर की 90% बीमारियों का इलाज करने की क्षमता है। दोस्तों इस कद्दू के बीजों में fibre, vitamin A, C, E, iron, carbohydrate, calcium, potassium, magnesium, niacin, zinc, folate आदि भरपूर मात्रा में पाए जाते हैं। तो आप समझ सकते हैं कि ये कद्दू के बीज आपके शरीर के लिए कितने अधिक फायदेमंद हैं। दोस्तों कद्दू के बीजों में फाइबर भरपूर मात्रा में होता है, जो आपकी डायबिटीज को कंट्रोल करने में आपकी मदद करता है। दोस्तों कद्दू के बीज स्ट्रेस को कम करके ब्लड शुगर लेवल को कंट्रोल करने में आपकी मदद करते हैं। दोस्तों इनमें प्रोटीन अधिक होता है, फाइबर अधिक होता है और फाइबर से क्या होता है कि आपका पेट देर तक भरा रहता है, आप अधिक खाने से बचाते हैं, इसलिए आपके शरीर को इंसुलिन बनाने का टाइम मिल जाता है, जिससे कि आपका जो शुगर लेवल है वो कंट्रोल में बना रहता है। दोस्तों यदि आप भी अपने वजन को घटाना चाहते हैं तब भी कद्दू के बीज आपके लिए कारगर हैं। इस वीडियो के आखिर में हम आपको बताएंगे कि आपने कद्दू के बीजों का प्रयोग कैसे करना है। यदि आप कद्दू के बीजों का प्रयोग करते हैं तो इससे आपका मेटाबॉलिज्म बूस्ट होता है, जिससे कि आपका वजन तेजी से घटता है, क्योंकि फाइबर के कारण आपका पेट देर तक भरा रहेगा और आप अधिक खाने से बच जाएंगे, जिससे आपका वजन तेजी से घटेगा। दोस्तों बालों की ग्रोथ के लिए भी कद्दू के बीज बेहद अधिक फायदेमंद होते हैं, क्योंकि इनमें अनोखा एमिनो एसिड पाया जाता है जो आपके बालों के विकास में मदद करता है। ये विटामिन सी से भी भरपूर होते हैं जो आपके बालों को हेल्दी बनाए रखता है। एंटीऑक्सीडेंट से भरपूर होते हैं कद्दू के बीज। कद्दू के बीज में विटामिन ई और कैरोटीनॉइड जैसे एंटीऑक्सीडेंट पाए जाते हैं जो सूजन को कम करने में आपकी मदद करते हैं। यदि आप अपने दिल को स्वस्थ बनाना चाहते हैं और कोलेस्ट्रॉल जैसी बीमारियों से बचा रहना चाहते हैं तब आपको कद्दू के बीजों का सेवन करना चाहिए, क्योंकि कद्दू के बीजों में स्वस्थ वसा, फाइबर और एंटीऑक्सीडेंट होते हैं जो आपके हृदय के स्वास्थ्य के लिए बेहद अधिक फायदेमंद होते हैं, क्योंकि इन छोटे-छोटे बीजों में मोनो अनसैचुरेटेड फैटी एसिड होते हैं जो खराब कोलेस्ट्रॉल को कम करने में मदद करते हैं और अच्छे कोलेस्ट्रॉल की मात्रा को बढ़ाते हैं। इन बीजों में मैग्नीशियम भी होता है जो आपके बीपी को कंट्रोल रखता है, जिससे कि आप दिल की बीमारियों से बचे रहते हैं। जब आपका बीपी और कोलेस्ट्रॉल कंट्रोल होगा तब आपको दिल की बीमारियां नहीं होंगी। दोस्तों, यदि आप अनिद्रा से परेशान हैं तब भी आपको इन बीजों का प्रयोग करना चाहिए, क्योंकि कद्दू के बीजों में सेरोटोनिन होता है जो आपकी नींद की क्वालिटी को बढ़ाने का काम करता है, जिससे आपकी अच्छी नींद की क्वालिटी बढ़ती है। दोस्तों, इन कद्दू के बीजों में कैल्शियम भरपूर मात्रा में होता है जो आपको जोड़ों, घुटनों के दर्द, कंधे, कमर, कलाई के दर्द से बचा कर रखता है, जिससे आपके घुटनों में ग्रीस भी तेजी से बनती है, जिससे आपको घुटने बदलवाने की जरूरत भी नहीं पड़ती। इन कद्दू के बीजों में एंटी इन्फ्लेमेटरी गुण होते हैं जो गठिया के दर्द को कम करते हैं। जोड़ों के दर्द का भी एक कारगर इलाज है। शुक्राणु की गुणवत्ता को सुधार करने में भी कद्दू के बीज बेहद कारगर हैं, क्योंकि इनमें जिंक होता है और जिंक आपके शुक्राणुओं की गुणवत्ता को सुधारता है। कद्दू के बीज आपके शरीर के लिए बेहद फायदेमंद होते हैं क्योंकि ये एंटीऑक्सीडेंट से भरपूर होते हैं। एंटीऑक्सीडेंट की खूबी होने के कारण यह खून में पैदा होने वाले फ्री रेडिकल से आपको बचा कर रखते हैं। फ्री रेडिकल्स क्या करते हैं, ये स्वस्थ सेल के साथ मिलकर आपके शरीर को नुकसान पहुंचाते हैं। लेकिन यदि आप एंटीऑक्सीडेंट की मात्रा इन कद्दू के बीजों में अधिक होगी तो इससे आपके फ्री रेडिकल्स को स्वस्थ सेल से मिलने नहीं देंगे, जिससे आपका शरीर बेहद सारी बीमारियों से बचा रहेगा। कद्दू के बीजों में आपकी इम्यूनिटी को मजबूत करने की ताकत होती है, जिससे कि आप छोटी-मोटी बीमारियों से बचे रहते हैं। यदि आप अपने चेहरे को ग्लो करना चाहते हैं तब भी कद्दू के बीज आपके लिए फायदेमंद होते हैं, क्योंकि कद्दू के बीजों में विटामिन के और विटामिन ए होता है, विटामिन बी भी मौजूद होता है और विटामिन बी यदि आप सेवन करते हैं तो इससे आपके चेहरे पर झुर्रियां नहीं आती, आपके चेहरे पर ग्लो बना रहता है। तो देखा दोस्तों, कद्दू के बीज कितने कारगर हैं। और अब बात आती है कि इनका आपने प्रयोग कैसे करना है। दोस्तों, आपने क्या करना है, एक मुट्ठी कद्दू के बीज लेने हैं और रात भर के लिए एक गिलास पानी में भिगो कर रखा रहने देना है और सुबह खाली पेट आप उन बीजों को ऐसे ही चबाकर खा लीजिए और उस पानी को भी गट गट करके पी जाइए। या आप उस पानी और कद्दू के बीजों को उबाल भी सकते हैं और उबालने के बाद भी आप उन बीजों को भी चबाकर खा सकते हैं और उन कद्दू के जो बीजों का पानी चाय बनी आप उसको भी पी सकते हैं। तो दोस्तों, यदि आप भी अपने शरीर की 90% बीमारियों से बचना चाहते हैं तो इस दुनिया के इन ताकतवर बीजों का इस्तेमाल शुरू कर दीजिए और अपने शरीर को निरोगी बना दीजिए। तो दोस्तों, यह थी हमारी वीडियो। यदि आपको हमारी वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ लाइक और शेयर जरूर कीजिए। इसके साथ में आप हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कीजिए और सब्सक्राइबर बटन के साथ जो बेल का आइकॉन है उसको भी दबा दीजिए ताकि आपको हमारी सभी आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आते रहे। धन्यवाद दोस्तों।